पोदे सरकार, क्या, आपले से डिक, रोजेक तुरबल, तानारा एई भीडियोटी देख बेनना विजेपिर की उल्टो गुन्ती सुरु होये गालो मोहरास्टेर एई आत्ता कापानो भीडियो सोसाल मीडियात आकोन भाईराल बीजेपिर विरुद्दे आमरा मानुसेर अनेक रखों पोतिबाद देखी छी, रास्ताइने में पोतिबाद, सोसाल मीडियाते पोतिबाद, किन्तु जेई आगुले बीजेपिके भोड दिये छे, से आगुल केटे पोतिबाद, एई मुहुत्ते सोसाल मीडियाते ज़ाड त अब शुरू हो चुकी है, इन्हें लेकर अब विरोध प्रदशन जो है वो लगातार बढ़ता जा रहा है, आपने मोधी सरकार के विरोध में प्रदशन करते वे लोगों को देखा होगा, सडकों पर बैठे लोगों को देखा होगा, यहां तक कि खून से लिखे लेटर, खू जाएंगे, जिस उंगली से मोधी को वोट दिया, वही उंगली उस शक्स ने काट डाली, इसका एक वीडियो भी सामने आ रहा है, वीडियो बेहर डिस्टरब करने वाला है, लेकिन वीडियो का कुछ हिस्सा आपको दिखाएंगे कि वो शक्स किस तरह से अपनी उंगली को मोधी सरकार का विरोध कर रहा है, और साथ में ये भी कह रहा है, कि मैं हर हफते अपने शरीर का एक अंग काट कर जो है, वो दिविंद्र फट नवीज को भेजूगा, पूरा मामला क्या है मैं आपको बताऊंगी, लेकिन सबसे पहले आप ये वीडियो देखिए, या, ब भाराष्ट की जो लोकल लेंग्विज होती है, उसी में बात करता है, और उसके बाद वो अचानक से वहाँ पर रखे हतियार से अपनी उंगली काट लेता है, वो कहता है कि इसी उंगली से आपको वोड दिया था, इसी उंगली से बटन दबाया था, और अब यहीं उंगली ये भी कह रहा है कि मैं हर हफते अपने शरीर का एक अंग काट कर मुख्यमंत्री को बेजूगा, डिप जे सीम को बेजूगा, तो पूरा मामला जानने के लिए नब भार टाइम्स का ये आर्टिकल आपके सामने है, आर्टिकल की हेडलाइन में ये लिखा हुआ है कि जिस उ बज़ा रही है इसके पीछे, मुदी सरकार का इस तरह से इतना धूर विरोधी है किस तरह से हो गया, इसने मुदी को वोट दिया था, तब ही तो कह रहा है कि जिस उंगली से वोट दिया था, वही उंगली काट दी, तो ऐसा क्या हो गया कि आब इसे मुदी सरकार पसंद न विधायक के भाई ने उठाया कतम तो विधायक के पिये जो है वो दबंगों से परिशान थे मानसिक संतुरन उनका खराब हो रहा था और उनको लगाता जो है उन पर अत्याचार किंग जा रहा था डराया धंकाया जा रहा था इन्हीं सब की शिकायट भी होने करी लेकिन कोई फाइदा नहीं हुआ उसके बाद उन्हों ने आत्माहत्या कर दी यह जो शक्स आपको वीडियो में दिखाई दे रहे हैं यह उनके भाई हैं इन्होंने अपने भाई को लेकर शिकायट की अपने भाई के साथ जो कुछ हुआ वो बता लेकिन इनकी शिकायट पर भी कोई परिनाम निकल कर सामझ नहीं आए धननजे नानवरे ने अपनी उंगली काटकर ग्री मंत्री देविंदर फड़नवीज को उपहार में भेजी है नानवरे ने कहाई कि हर हपते शरीर का एक हिस्सा काटकर फड़नवीज को भेजूगा तो कुछ चीजें उनके साथ हुई उनसे ये बहुत जादा दुखी और बहुत जादा आहत थे इन्होंने शिकायट भी की लेकिन कोई परिनाम यहाँ पर नहीं निकला पुलिस प्रिशासन का काम करने का तरीका तो आप सभी जानते हैं और उसी से परेशान होकर इन्होंने जि पतनी के साथ खुदकुशी कर ले थी कहा जा रहा है कि वो अंबरनात के विथायक बालत जी किनिकर के पीए थे सुसाइड नोच और एक वीडियो से खुलासा हुआ कि ननाबरे दंपत्ती कुछ दबंगों से परेशान थे उन्होंने वीडियो में सतारा के कुछ लोगों औ अधिवक्ता का नाम लेते हुए कहा था कि ये सभी लोग उन्हें मानसिक रूप से प्रतारित कर रही हैं इनकी वज़ा से वो अपनी पतनी के साथ वो आत्महत्या करने को मुझपूर हुए हैं इस घटना के ही 20 दिन बाद भी किसी की भी गिरफतारी नहीं हुई पुलिस की जांस निलाश होकर ननाबरे के भाई धननजे ननाबरे ने अपनी एक उंगली काट ली तो आपने वीडियो में जिस शक्स को देखा वो ननाबरे के भाई धननजे ननाबरे हैं धननजे ननाबरे के भाई ने और भावी ने खुदखुशी कर ली क्योंकि दबंगो और परवाई देखी और पुलिस ने 20 दिन हो गए घटना के लेकिन पुलिस ने अब तक किसी को गिरत्तार नहीं किया हलाकि सुसाइब नोट में उने साफ साफ कहीं लोगों का नाम लिया है और कहीं लोगों पर आरोप लगाया है कि इन्होंने मुझे परेशान किया और हमें जो ह मुशलमानों बिपदे नाई देश बिपदे देशेर मानुस बिपदे भयंकर संकटेर मद्देर ओए छे भारतेर मानुस एई भीडियो थेके एटाई पोमानितो है जारा कथाई कथाई बोले जे हिंदु राष्टो हिंदु राष्टो आपना देर के उनुरोत करची एई भीडियो टी तादेर काचे पहुशन दरकारा आचे जारा भारत के हिंदु राष्टो हिसाबे देखते चाई छे अपना देर मतामत की अवो स्वी कॉमेंटे लिखे जाओंगा